How are you? देखिए आज हम शुरू करने जा रहे हैं class 9 NCERT मैथ का चैप्टर नंबर 12 स्टैटिस्टिक्स एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन नंबर 5। ये वीडियो का Part 3 है। इसके पहले के वीडियो नंबर 1 और 2 में हमने क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 और 4 ये चार क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए हमने यहाँ राइट कर रखा है, इसको रीड करेंगे और इसका सोल्यूशन करने का प्रयास करेंगे। तो the following table gives the life time of 400 neon lamp. यहाँ पे देखिए टेबल बना हुआ है, लाइफ टाइम आवर्स में दिए हुए हैं, नंबर ऑफ लैंप्स दिया हुआ है 300 टू 400, 14, 400 टू 500, 56, 500 टू 600, 60, 600 टू 700, 86, 700 टू 800, 74, 800 टू 900, 62, 900 टू 1048। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले इसका ग्राफ इस, करना क्या है, इसमें क्वेश्चन में देखिए दिया हुआ है कि ये जो क्वेश्चन है इसको करना है, बता क्वेश्चन नंबर 5। तो represent the given information with the help of a histogram. इसके लिए आपको क्या करना है, पहले हिस्टोग्राम बनाना है, ठीक है ना। तो इसके लिए हमने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस देखिए यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रखा है, और यह जिग जैग लाइन के बाद 300 से हमने स्टार्ट किया है, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 एंड 1000। ये क्या है, लाइफ टाइम है आवर्स में। और इधर देखिए नंबर ऑफ लैम्प्स है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 एंड 100। तो ये बच्चों इस तरह से एक्स एक्सिस पे लाइफ टाइम को आवर्स में शो कर दिया, वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ लैम्प शो कर दिया, ठीक है ना। तो सबसे पा-, पहले सोल्यूशन का जो पार्ट 1 है, इसमें हमको क्या करना था, इसमें हमको इसको रिप्रेजेंट करना है हिस्टोग्राम के रूप में, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया, by taking life time in hours of neon lamp on X axis and the number of lamp on Y axis, the histogram of the given information can be drawn as like this. And the scale, यहाँ पे स्केल जो हमने माना वो क्या माना है, 1 unit on Y axis, 1 unit on Y axis, this is equal to 10 lamps, right. आइए अब इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले जो लाइफ टाइम 300 से 400 के बीच का है, that is number of four, number is 14। तो 14 का मतलब ये देखिए यहाँ 10 है, 10 से थोड़ा ऊपर आएगा। इसको आप ग्राफ पेपर में बनाइएगा।
फेयर तरीके से यहाँ पे हम रफली इसको रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे कितने हैं, 14 है। ओके, नेक्स्ट जो है हमारा वो कितना है, 400 टू 556 लैम्प्स है, तो इसको 50 तक ले जाएंगे इस तरह से। 50 से थोड़ा ऊपर जाएगा, 60 से थोड़ा नीचे होगा, ठीक है ना। 56 ग्राफ पेपर की हेल्प से इसमें 56 आप शो कर लेंगे, क्योंकि 50 के बाद भी यहाँ 10 पार्ट होंगे, तो 6 पार्ट आप ऐसे 6 पार्ट पे जो है यहाँ शो कर दीजिए, 56 हो जाएगा। 60, देखिए 60 एग्जैक्ट 60, इसको 60 के इक्वल ले आएंगे, और 600 टू 500 टू 600 ये हो गया 60। नेक्स्ट 86, 600 टू 700, नंबर ऑफ लैम्प्स है 86, 80 के ऊपर और 90 से थोड़ा नीचे, ये हो गया 86। देन आफ्टर 74, 70, देखिए यहाँ से 74, इस तरह से हमने 74 शो कर दिया। देन आफ्टर 62, 60 से थोड़ा ऊपर, okay, this is 62। Then after 48, last number जो है 50 से थोड़ा नीचे, 48। ओके स्टूडेंट, ये आ गया 48। ओके, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ हमने लिख रखा है 48। तो ये हिस्टोग्राम हो गया। देखिए बार ग्राफ और हिस्टोग्राम में डिफरेंस यही है बच्चों, जो बार ग्राफ होता है उसके बीच में गैप होते हैं, जबकि हिस्टोग्राम जो होता है बिल्कुल एक दूसरे से सटा हुआ होता है, इसके बीच कोई गैप नहीं होता है। तो ये हमने रिप्रेजेंट कर दिया। सेकेंड पार्ट में क्या पूछ रहा है देखिए, how many lamps have a life time of more than 700 hours. तो more than 700 hour it can be calculated that the number of neon having their lifetime more than 700 is sum of number of neon lamp having their lifetime 700 to 800, 800 to 900 and 900 to 1000. Therefore, the number of neon lamps, second part, number of neon lamps having their lifetime, having their lifetime more than 700 hour is is कितना हो जाएगा, देखिए 74 plus 62 plus 48, 74 plus 62 plus 48, तीनों ऐड कर देंगे कितना हो जाएगा, 8 2 10, 10 4 14, 6 4 10 17, 184, ये आंसर आ गया, ठीक है ना। तो इस तरह से बच्चों देखिए हमने जो क्वेश्चन के दो पार्ट थे, फर्स्ट पार्ट में आपको हिस्टोग्राम के रूप में रिप्रेजेंट करना था, सेकंड पार्ट में नंबर ऑफ बल्ब शो करने थे जो 700 से आवर से ज़्यादा लाइफ टाइम रखते थे। तो बच्चों देखिए क्वेश्चन काफ़ी आसान था, आसानी से आप इसको ग्राफ पेपर पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर 5 यहाँ सॉल्व हुआ। आपको लगातार करना यही है कि वीडियो को वॉच करते रहिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 भी सॉल्व करेंगे, तब तक आप पेपर पेन उठाइए, प्रैक्टिस करते रहिए। तो देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 6 हमने यहाँ राइट कर रखा है। The following table give the distribution of students of two section according to the marks obtained by them, section A, section B. Marks 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50. Frequency 3, 9, 17, 12 and 9. Section B marks 0 to 10, 5, 10 to 20, 19, 20 to 30, 15, 30 to 40, 10 and 40 to 50, 1. तो इसके सोल्यूशन में सबसे पहले करना क्या है, हमको बनाना पड़ेगा एक क्लास मार्क्स टेबल। तो सोल्यूशन का पार्ट 1, represent the marks of student of both the section. तो पहले हमको रिप्रेजेंट करना है same graph by two frequency polygon, फिर उसके बाद from the two polygon compare the performance of two section. तो चलिए सोल्यूशन करते हैं। सोल्यूशन के क्रम में हमको करना क्या पड़ेगा सबसे पहले बच्चों, देखिए क्लास मार्क पता करना पड़ेगा। We can find the class mark of given class intervals, okay, by using the formula. तो क्लास मार्क्स का फार्मूला क्या होता है, राइट कर लीजिए। क्लास मार्क्स इक्वल टू होता है upper class limit plus lower class limit, upper class limit plus lower class limit, this will be divided by 2। फिर से टेबल को रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। इस बार देखिए यहाँ पे 2 कॉलम की जगह 3 कॉलम बनाएंगे इस सेक्शन में, ठीक है ना। तो चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ पे सेक्शन ए इधर हो गया सेक्शन बी, ओके। तो अब देखिए सबसे पहले तो मार्क्स यहाँ मार्क्स लिख दिया हमने। मार्क्स लिखने के बाद हम निकालेंगे क्लास मार्क्स, जो कि फार्मूले का यूज करके हो गया। यहाँ हो गया फ्रीक्वेंसी का column, three column, same three column इधर भी बनाने हैं। Marks, class marks and frequency. Okay student, ये इस तरह से हमारा टेबल प्रिपेयर हो गया। थ्री थ्री कॉलम, टू की जगह हमने थ्री कॉलम प्रिपेयर किए, ठीक है ना। अब देखिए जिस तरह से वहाँ पे डाटा दिया है उसी तरह से डाटा को राइट करेंगे। जीरो टू टेन, इसका क्लास मार्क कितना हो जाएगा बच्चों, zero plus ten by two यानी फाइव हो जाएगा। यहाँ क्लास मार्क फाइव रख दीजिए। फ्रिक्वेंसी कितनी है, थ्री है। इसी तरह ten to twenty, ten plus twenty thirty divided by two यानी फिफ्टीन, फ्रिक्वेंसी नाइन हो गया। ट्वेंटी टू थर्टी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी प्लस थर्टी फिफ्टी हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। और यहाँ पे देखिए सेवनटीन है फ्रिक्वेंसी। नेक्स्ट है thirty to forty, thirty plus forty seventy divided by two thirty five, frequency कितनी है, ट्वेल्व है। नेक्स्ट फोर्टी टू फिफ्टी, तो इस तरह से हमने सेक्शन ए का जो डाटा था तैयार कर लिया। ये आ जाएगा forty fifty ninety divided by two forty five, और इसका जो फ्रिक्वेंसी है कितना है, नाइन है। इसी तरह आ जाइए बच्चों सेक्शन बी में, जीरो टू टू कितना आया है, क्लास मार्क फाइव आया, सेम हो जाएगा वही। टेन टू ट्वेंटी का फिफ्टीन हो जाएगा, ट्वेंटी टू थर्टी ये हो जाएगा twenty five, thirty to forty thirty five, forty to fifty ये हो जाएगा forty five. Okay student, frequency write कर लेते हैं, five nineteen fifty, five nineteen fifteen ten and one. तो इस तरह से बच्चों हमने क्लास मार्क्स टेबल एक प्रिपेयर कर लिया। अब देखिए इसको बनाने का तरीका ये है कि जो क्लास मार्क्स है, taking class marks on x axis and frequency on y axis and choosing the appropriate scale, that is 1 unit equal to 3 for y axis, the frequency polygon can be drawn like this. तो चलिए अभी इसका ये तो क्वेश्चन का पार्ट था, इसको हमने सॉल्व कर लिया है, तो इसको इरेज करेंगे। यहीं पे हम फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन ग्राफ बनाएंगे। और इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले एक्स एक्सिस फिर वाई एक्सिस, दो एक्सिस कंस्ट्रक्ट करने पड़ेंगे और उसके बेस पे यहाँ पे सब दिखाएंगे हम। तो ये देखिए, ये हो गया आपका वर्टिकल लाइन यानी वाई एक्सिस और ये हॉरिजॉन्टल लाइन एक्स एक्सिस, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे फ्रिक्वेंसी शो किया हमने, क्या शो किया, ये वर्टिकल लाइन जो वाई एक्सिस है ये शो करता है फ्रिक्वेंसी को, ओके स्टूडेंट। और जो एक्स एक्सिस है ये क्लास मार्क्स को शो करेगा, क्लास मार्क्स, राइट। अब यहाँ पे देखिए हम जीरो से स्टार्ट करेंगे, zero, five, fifteen, twenty five, thirty five और फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव, एक ज़्यादा तक बनाते रहे, एक स्टेप बढ़ा के। और इधर देखिए जो स्केल हमने माना है, स्केल हमने क्या माना, one unit on Y axis equal to three, okay. तो ये देखिए यहाँ पे भी हम one two three four five six seven, three three माना, three six nine twelve fifteen eighteen and twenty one, right. अभी हमको शो करना है इसको, वो भी किस फॉर्म में, फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन के फॉर्म में हमको इसको शो करना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखिए यहाँ टेबल ऑलरेडी बना हुआ है बच्चों, इसी टेबल का बेस लेके हम पहले सेक्शन ए का फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन बनाएंगे, फिर सेक्शन बी का बनाएंगे। तो सेक्शन ए का सबसे पहले बनाते हैं, जीरो से टेन का क्लास मार्क हम लेंगे यहाँ। यहाँ क्लास मार्क देखिए दिखाया हुआ फाइव का क्लास मार्क, फ्रिक्वेंसी कितनी है थ्री, तो ये थ्री के सामने फाइव के और थ्री के सामने जहाँ पे ये, ये आ गया ये, ठीक है ना। सेकंड देखिए, सेकंड में क्या है, फिफ्टीन, फिफ्टीन क्लास मार्क जो है इसका वैल्यू कितना है फ्रिक्वेंसी का, नाइन है, यहाँ नाइन आ गया। देन आफ्टर ट्वेंटी फाइव, ये सेवनटीन हो गया, ट्वेंटी फाइव सेवनटीन, फिफ्टी से ऊपर और एट्टीन से थोड़ा नीचे आ जाएगा, ठीक है ना। देन आफ्टर थर्टी फाइव फ्रिक्वेंसी वाला ये ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व देखिए ये यहाँ आएगा, ठीक है। उसके बाद फोर्टी फाइव नाइन 9 देखिए यहाँ पे, ठीक है, ये हो गया आपका सेक्शन ए का फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। एकदम स्ट्रेट लाइन से इसे मिलाते जाइए, ठीक है ना, ये प्रिपेयर होता जाएगा इस तरह से। देखिए बच्चों सेक्शन ए का फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन आपका प्रिपेयर हो गया। अब हम आएंगे सेक्शन बी में। ये सेक्शन ए का है। अब सेक्शन बी के लिए आप कर सकते हैं कि अलग कलर का पेन यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। और हम क्योंकि यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ये जो लाइन है ये सेक्शन ए के लिए है, ए का, ठीक है ना। अभी सेक्शन बी पे आते हैं। फ्रिक्वेंसी 5 होने पे जो क्लास मार्क है वो भी 5 है, फ्रिक्वेंसी भी 5 है, तो यहाँ 6 के थोड़ा नीचे आएगा ये सेक्शन बी, ठीक है ना। 15, ये 19 आ रहा है तो 18 के जस्ट ऊपर यहाँ पे बना दिया। देन आफ्टर 25, 25 का 15 है, 17 से थोड़ा नीचे ये 15, ठीक है। उसके बाद 35 का 10, तो पहले 12 था, अभी 10 है, 9 के थोड़ा ऊपर यहाँ बन गया। 45 ये 1 है, ये तो बिल्कुल यहाँ नीचे आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से ये सेक्शन बी का है, ये देखिए यहाँ से सेक्शन बी बन गया बच्चों, राइट। ये है सेक्शन बी। तो दोनों सेक्शन का फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन हमने यहाँ रिप्रेजेंट कर दिया। अभी आपको इसके आधार पे बताना भी है क्वेश्चन कि किसका परफॉर्मेंस बेटर है। तो मेरे देखने में जो है, जो ऑब्जर्वेशन आ रहा है, इसमें सेक्शन ए का परफॉर्मेंस सेक्शन बी से बेटर नजर आ रहा है, ऐसा आप राइट कर दीजिए। और इसी के साथ वीडियो का पार्ट नंबर 3, जिसमें हमने क्वेश्चन, इसमें हमने क्वेश्चन नंबर 5 और 6 को सॉल्व कर दिया, और यहीं पे वीडियो का Part 3 स्टॉप करते हैं। आगे के क्वेश्चनों के लिए हम वीडियो का पार्ट 4 लेके आ रहे हैं। तब तक आप पेपर पेन उठाइए, प्रैक्टिस करते रहिए। देखिए जो भी ये फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन इसको बनाने के लिए ग्राफ पेपर पे आपको पेंसिल स्केल की हेल्प लेके बनानी है, ताकि ये सुंदर बने और आपके मार्क्स एग्जाम में ना कटे बच्चे। तो ठीक है, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए, वॉच करते रहिए। आते हैं वीडियो का नेक्स्ट पार्ट लेके।